different types of database, पिछले लेक्षर के अन्दर हमने क्या बढ़ा था कि database कहां पे use होता है ठीक है और उसका कितने benefits रहेंगे और कहां कहां पे हम use कर सकते है database का exactly meaning क्या होता और किस जगा पे use होता है ठीक है पिछले लिक्टर में हमने यह बढ़ा था अभी हम क्या बढ़ेंगे के कितने हम पर चहले है यहां पर हमरे पार टीसरा है हमारे बात स् इमठासों डेटाबेज, चो था है, क्लाओड डेटाबेज, रिखलेशनल डेटाबेज, नेटवर्क डेटाबेज, अब्चयक ब मुझत कर देटाबेज, तो यहांपर हमारे पास बहुत स्वेरेट डेटाबेज हैं, जिसके बारे में हम डिटेल में भी पड़ेंगे, तो यहां पर एक कौन कौन सी चीज़ पढ़ेंगे तो सेंट्रलाइज डेटा बेज है उसके अंदर क्या रहता है कि जितना भी डेटा आपका रहे का वह एक ही जगह पर पढ़ा होगा और जिस जगह पर पढ़ा है ठीक है उसको यूज करने के लिए एक ही सिस्टम यूज होती है मतलब उसको आपको कभी भी एक्सेस करना है तो आपको उस वैबसेट के अंदर जाना पड़ेगा लिंक के अंदर जाना पड़ेगा और यहां से तरह के आपको फैसलीटी दी है उस तरीके का डेटा आप पैस्ट करवा सकते हो तो टो गया हमरा सेंट्रलाइज डेटाबस उसकी मीन मतलब एकी जगह पर स्टोर होगा, it comforts the user, मतलब user को comfort देगा, ठीक है, data को store करने के लिए और different location से access करने के लिए, ठीक है, it comforts the user to access the store data from different location through several application, अलग अलग तरीके की जितने भी application आप बना होगे, web application होगी या mobile application होगी, आपको किसी भी तरीके से उस database पर access करना है, ठीक है, तो वहाँ पर यह database क्या रहेगा, वहाँ पर centralizer, मतलब एकी चगह पर पढ़ा होगा, जिस तरह की आप application बना होगे, उसके तरह को link करवाना, जैसे कि उस तरह के जहाँ पर data पढ़ा हो, उसको आप access कर सकते हो, उसके लिए example यहाँ पर क्या दिया हुआ है, कि central library दिया हुआ है, मतलब मेरे पास किसी library के अंदर आपने register करवाया है, और आपको उस book को बढ़नी है, ठीक है, तो आप जब login करोगे, तभी आप उस library के अंदर जितनी भी book से उसको आप access कर सकते हो, ठीक है, तो यह हो गई हो, आपकी centralized library, और आधर रगार के प्रोजेक्ट के अंदर जितना पी आधर कार्ड पड़ा हो, एक रोडो डेटा पड़ा होगा, तो एक ही जगह पर पड़ा होगा, ठीक है, उसको आप कभी भी access करना है, या डेटा आधर कार्ड के अंदर आपको phone number या address चेंज करवाना हो, तो एक ही जगह पर होगा, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट होगा, तो इसके जो में डेटा करेगा, मतलब उसकी जो कोडिंग रही कि उसके इंदर चेंज इस नहीं होगा, ठीक है, दूसरा एड्वाने जी कहा है, इत प्रोवाइड बेटर डेटा क्वालिटी, मतलब जितना भी डेटा पड़ा हो, एक दम चेंविन होगा, कोई भी त गलत तरीके का डेटा होगा, नहीं, मतलब स्टांडर्ड डेटा वहाँ पर रहेगा, और चीतना भी डेटा हमारा रहेगा, उसको और्गनेज करेगा स्टांडर्ड तरीके से, ठीक है, इस लोट कोशली, लेस कोशली, भीकॉज अब इसको मैनेज करने के लिए बहुत कम पर जो डेटा लाना या बेजने के लिए, जो भी सरवर बीच में रहता है, अगर वो फेल हो गया, ठीक है, तो आपका चितना भी डेटा होगा, वो लोस हो सकता है, मतलब यह हमारे लिए जितना भी डेटा पड़ा हो, अमने सारा पैसा करने के बाद हमने बनाया है, डेटा साथ तो यह क्या होगी आपके बहुत बड़ा लोस है तो इसको मेनेज करने के लिए लोग बैकप सिस्टम भी रखते हैं जो अपने आप बैकप लेता रहता है ठीक है मतलब इसके चांसिस डेटा लोस होने के बहुत ही कम है ठीक है तो यह होगी है और उसका हम फ्लो भी देख अगर इसके अंदर जितना भी डेटा पड़ा होगा वह आपका कहां पर बड़ा होगा कि यह कम्यूनिकेशन एंड सिस्टम कंट्रोल लिखा हो ना आपका डेटा पड़ा होगा है मतलब एक ही जगह पर वह पड़ा होगा है ठीक है ओर सर्वर क्या करता है कि आपको जो भी आप सथ कर रहे हो सर्वर और बड़ेगा भी कहां पर है होगी तो अपने इंटरनेट और अधर वues से फाइंड करेगा भी में फ्रेम में जाएगा और यहां पर इटा फाइंड करके आपको देगा फिर सर्वर के थू अगर इसमें प्रॉब्लीम यहcca है कि आगे पड़ा आ कर एंटर डेटा विल लोस तो यह एक सिस्टम हो गई जिसको आप एक्जामबल के थू ग्राफिकली भी यहां पर शोगर सकते हो यह हमारा सेंट्रलाइज डेटा हो गया उसके बाद आता है कि डिस्ट्रीबुटेड डेटाबेस डिस्ट्रीबुटेड मतलब हमने नाम से बता में प्रेंसटोर होगा तो आनुकर सेंट्रलाइज डेटा डेटा बेस की तरह नहीं इन दिस्ट्रीपुटेड सिस्ट्रीपुटेड अमोंग डिफरेंट डेटाबेस सिस्टंफ ऑर्गनाइजेशन को अलेज्टैसोर अलग अलग डेटाबेस दीटा रहेगा औरenderOS जोगले आप पर तक मलत को और यसे उस में पमेषा क Hauseर जो सफ्क्राइब का वहनेता ब्यूपन-टातुर皮। यह जी वहाँ खिंज को सफॉरे फोगया, requiring me to use 2 दूसरी जागहों में लिनक तो जैसे आप उस लिंक के अंदर अपना से करेंगे सुरत के अंदर से ही करेंगें मैं दोनों system के अंदर से बार का का के दर कर i죠 कि वो भी apply बीज मैं पर कोई भी data अब एका खरब हो गया deciकelnud की अग़े हो घ्लाड़оз हो गया बना कर you वह जो दूसरी जगहाँ पर उसकी लिंक अलग आईगी वह लग डेटाबेस के लिए कनेक्टेटी लिंक्स अलग अलग दी हुए जैसे कि एक दूसरी जो अलग अलग डेटाबेस इसको कोई फरक नहीं पड़ता उसके एकजमपल यहां पर क्या दिया हुआ है कि अपाचे, कसांद्रा, एट्स, बेज, एन इगनाइट यह सारे डेटाबेस हो गई इस यह सारे डेटाबेस हमारे पास यहां पर क्या है कि दिस्टिबूटेड फॉर्म में दी हुए उसके एडवांटेजिस क्या है तो मॉड्यूल और डेवलेपन मॉड्यूल मतलब कैसे कि अलग अलग पार्स में भी आप उसको डेवलप कर सकते हो जैसे एक तरह कर डेटाबेस है मुझे उसे अलग तरी कैसे डेटा इंफरमेशन स्टोर करवाने तो इसे भी कर सकते है दूसरे डेटाबेज है उसको मुझे अलग अलग तरीक ऐसे डेटा स्टोर करने तो भी कर सकते है ठीक है मतलब डेटाबेज का नाम से में रहेगा पर वो अलग अलग जगह पे रहेगे जितनी इनफरमेशन अगर एक डेटाबेज में स्टोर हुई यह वह दूसरे डिटाबेज में स्टोर होगी नहीं मतलब दोनों एक इंटरनल एक दूसरे से connected ही हो रहते हैं तो यह हो गया मेरा distributed system ठीक है इट प्रोवाइड बेटर डेटा quality which enable organization to establish a data standard मतलब इसके अंदर भी same thing की कोई गलग दर डेटा नहीं रहेगा ठीक है इसके अंदर में एड़ाइड़ेज क्या रहता है कि जैसे server fail हो गया कोई एक भी तो हमारा data loss हो सकता है पर यहां पर यह चीज़ नहीं है मतलब distributors database वह ज्यादा फाइद है ठीक है उसके लिए example यहां पर दिया हुआ है कि जितने भी manufacturer हमारे computers दिये हुए है cells है headquarter manufacturer cells और बीच में क्या है है हमारा distributed database तो इसके लिए इन लोग ने क्या क्या कर लिए अलग database पनाए हुआ है cells के लिए अलग database है headquarter के लिए अलग database पर यह तीनो database internally एक दूसरे से connected है कभी भी headquarter को manufacturing की detail चाहिए तो कहाँ पर जाएगा सिदा manufacturing database के अंदर जाएगा ठीक है तो internally एक दूसरे से connected होते हैं पर होते हैं क्या है अलग-अलग ठीक है तो यह हो कि हमारा distributed system distributed database free relational database आता है तो relational database के अंदर क्या होता है कि एक दूसरे जितने भी database हमारे पास है तो उसके अंदर जितना डेटा होगा हो एक दूसरे से connected है मतलब relation में होगा तो इसको बोलते relational database this database is based on the relational data model ठीक है तो उसका एक diagram बनाया होता है मोडल दिया होता है इसके थूई इसको डेटा को स्टोर करवा सकते है विच स्टोर डेटा in form of row and columns जितना भी डेटा आपका रहेगा वह एक रो और को कोलम के फो में रहेगा ठीक है and together form अडले और rows और कोलम एक साथ में क्या बनता है उसका टेबल बनता है उसे रिलेशनल बोलते है और जो रो होती उसे टुपल बोलते है और कोलम होती है उसे एट्रिबूट एक बीट बोलते है इसका example हम देखेंगे जैसे कि आपको इसका पता चले गा रही डिपलिए और रिलेशनल डेटाबेज यूज एस्क्यूल मकलब स्ट्रक्चर क्वेरी लेंगवेज और स्टोरिंग डेटा मनिपुलिए मतलब चेंज डेटा एस वेल एस मेंटेनिंग डेका मतलब डेटा को मेनेज करने के लिए ठीक है उसका example क्या दिया हुआ है यहां पर MySQL, Microsoft SQL Server and Oracle तो यह तीनों क्या होता है कि relational database रहते हैं ठीक है फिर उसके advantages क्या है कि इसको भी हम modular अलग अलगतर ही कर से develop कर सकते हैं ठीक है data quality manage कर सकते है ठीक है तो same thing जितनी भी distributed system के अंदर थी वही होगी यहां पर कि relational database की ठीक है उसके अंदर example यहां पर क्या दिया हुआ है कि एक टेबल बना हुआ है उसके अंदर जो customer ID customer name और status वह आपकी एक row है ठीक है और नीचे जो one google or active दिया है वह भी आभी एक row हो गए और column के अंदर जो customer ID दी हुई है column मतलब customer ID 123 यह आपकी column हो गई ठीक है तो customer ID को क्या बोलते है column column मतलब यह आपकी हो गई one type of attributes attributes मतलब उसको पहचानना कैसा है वह चीज और टुपल मतलब जो रोके form है one google active two amazon active वह आपकी टुपल होगे मतलब रहोगे उसके अंदर information पढ़ी होगी ठीक है information पढ़ी होगी जो उसका कोई database रहता नहीं है किसी भी तरीके से कैसे भी हम डेटा को store कर सकते है फर उसका एक forms है कि इस तरीके से होना चाहिए तो no SQL मतलब क्या हो गया कि उसके अंदर corporate structure query language मतलब उसका को structure नहीं है fix किसी भी तरीके से आ सकता है data ठीक है तो not only SQL is type of database is used for storing a wide range of data set मतलब SQL is a database नहीं है जो data store करने के लिए data store करने के लिए यूज होता है बत इसके अलावब भी no SQL भी है it is not relational database तो no SQL यह relational में नहीं होता ठीक है मतलब row और column के form में नहीं होता है ठीक है और इस इट स्टोर डेटा ओनली डेटा not only in tabular form बट इस सेवरल डिफरेंट वे अलग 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 तरीके से उसको store करवा से तो अलग अलग तरीके क्या है यहां पर तो यहां पर दिया हुआ है कि की वेल्यू और की और वेल्यू के form में होता है कोलम फेमेली के form में होता है ग्राफ के form में भी हो सकता है वो डॉक्यूमेंट भी हो सकता है तो यह भी आपका one type of क्या हो गया डेटा बीज हुआ पर आपका क्या हुआ है नो मतलब इसके अंदर को structure नहीं है fix structure नहीं एक डेटा स्टोर करने के लिए ठीक है फिट केम इन्टो एक्जिस्टेंस वो डेटा है ठीक है एक्जिस्टेंस मतलब वहां पर पड़ा हुआ है इस form में वह रहता है ठीक है वेंड डिमांड बिल्डिंग modern application अभी जिस तरीके की application और वेब application आप बना रहे हो ठीक है तो इसके बेज़ पर रहती है अभी new SQL बेज़ ठीक है उसके एक्जमपल क्या हो है ठीक है उसके एक्जमपल क्या हो है तो अपने आपी database अपना डेटा बढ़ता जाता है मतलब scalable है डेटा बढ़ता ही जाएगा बहुत सारे डेटा आपक अपी database को अंदर चितने भी increase size ऑबढ़ती रहे तो अपने आप और चितना डिटा आप डालोगे उतनी वह size रोकता है उससे कम यह जैदा नहीं रोकता है जैसे क्या आपने उसकी size बढ़ा दी तो अपने आप उतनी size बढ़ा देगा और बाकी दूछरे data रहेगा उसको भी क है नोस्क्राइब मतला मोगों भी यूज़ता है एज ट एज इस नोट रिकोर्ट टू स्टोर डेटा इन्सर्क्ट्ट्राइब जहां पर डेटा को सब्सक्राइब में स्टोर करवाने की जरूब नहीं है ठीक है दूसरा एड्वेंटेज क्या है कि इस बेटर ऑप्षेन फोर म मरलब स्केलेबिलिटी मरलब जितना भी डेटा आपको उसके अंदर बढ़ाना है उतना आप बढ़ा सकते हो ठीक है तो यह हो गया नोस्क्राइब उसकी एक्जम्पिल क्या है तो यहां पर दो तरीके चाहिए हुए कि SQL में कैसे होता है और no SQL में कैसे होता है तो SQL ने इंद सकते है नोस्के बाद एक लाउड़ डेटाबीस तो अंदर जितना भी डेटा आपका पड़ारेगा ठीक है तो उसके अंदर क्या दिया हुआ है कि क्लाउड के फॉं में रहता है मतलब जितने भी डेटा पड़ा है उसको सर्चिंग करिए है चेंज करवाना है और उसके अं अंदर गएता है ठीक है जो सेंट्रलाइज तरीके से यूज होता है मतलब इसके अंदर no sql भी आ गया और सेंट्रलाइज भी आ गया दोनों तरीके यूज होते हैं तो अट टाइप ओप डेटा बेज वेर डेटा इस टोर्ड in virtual एन्वायरमेंट वर्चुल मतलब क्या हो गया उसका एक इमेज फॉर्मेट होता है जैसे कि हम आईने के सामने खड़े रहते हैं तो कैसे एक वर्चुल फॉर्म में दिखा देते हैं वैसे ही एक जितना भी डेटा हमने जहां पर स्टोर करवाया है तो उस देटा को वर्चुल क्लाउड कीटिंग फ्लैटपें मतलब लग क्लावड कंप्यूटिंग क्या देता ए जितना भी डेटा आप उसको अनृज करके भी डेता है बिटत है जैशे कि आपको इस यहीर के अंदर आपने जितना भी प्रॉफिट किया या ल वी लोस किया तो उसको एक एनृणलाइा जो नंबर्स होते हो आपको देगा यहां पर अपने आप ही देगा जैसे कि कोई भी आपक अगर आपने cloud server यूज किया होगा या database यूज किया हो तो उसके अंदर जितने भी benefits होगे आपको यहां पर मिल सकते हैं ठीक है इट प्रोवाइड यूजर विट वेरियस cloud computing services तो यह भी आप cloud database ले रहे हो तो उसके अंदर बहुत तरीके की अलग अलग तरीके की applications होती है जैसे कि आपको computing services देता है वो जैसे कि आपका मैंने अभी आपको बताए कि profit loss हो गया manufacture कितना करना है आपको sales के ना करना कितना करना है headquarters के अंदर को चीज़ा है और आगे आपको कितने रखने है कि निकालने है तो वो सारा कुछ computing क्या देगा कि इस service इस cloud के अंदर आपको computing तो उसके अंदर क्या रहता है कि आपको computing services वो लेनी पड़ती है अलग से जैसे कि यह आपर सास पास और आइस ठीक है तो यह दिया हुआ है तो यह अलग अलग तरीके की services है आपको कौन सी service चाहिए वो अलग से आपको payment करना होता है उसका ठीक है उसके लिए क्या दिया हुआ है यहां के अलग से amazon web services example तरीके देखो अभी amazon web services क्या करता है तो उसके अंदर जितने भी products है कितने का sales हुआ है तो उस उसका एक हिसाब रखेगा नंबर रखेगा उस नंबर को आप कभी भी search करोगे ठीक है तो वह आपको बताएगा कि इस मन के अंदर हमें कौन सी requirement है कितने नंबर मरला नंबर के फॉर्पेट में जितना भी डेटा देगा वह आपको एक नंबर के फॉर्म में रखेगा और उसके अंदर नंबर इंग फॉर्माट में वाफिस आपको जितना भी डेटा चाहिए अर्टिफिशल के सकते है वैसे यहां पे क्लाउड के अंदर जैसे डेटा बिद लोगे तो आपको आर्टिफिशल ही वो बताएगा कि किस तरिके के डेटा के आपको ज रिदनी पड़ेगी अलग से तो इसका एडवन्टिज इस क्या हो गया इतने बल्द गूड प्रोड़क्टिविटीविटी तो पहले से नमर बता दे रहा है कि इतनी हमें रिक्वाइर्मेंट रहेगी तो प्रोड़क्टिविटी भी हमारी अच्छी रहेगी इन अप्लिके जैसे कि डेटा को स्ट्रक्टर पॉर्मेट में भी रखने की ज़रूरत नहीं है ठीक है इट इस बेटर ऑप्शन फॉर मैनेजिंग एंडलिंग डेटा सेट इट प्रोड़क्टिविटी तो सारे डेटा एक साथ स्टोर करवा सकते तो उसके एक्जंपल यहां पर क्या रहा क्या है कि क्लाइड क्लाउड कंपुईटर को पर क्लाउड के फॉर्म में दिया है उसके अंदर जितने भी सर्वर से वर्च्योल डेक्स्टॉफ से सॉफ्ट्वेर है एप्लिकेशन से वर स्टोरेज है उस सारा कुछ एक के अंदर ही होता है अलग-अलग तरीके से यहां पर हो जाएगे ठीक है तो यह हमारा डीटर बेश इस था ठीक है ढागि का डेटाबेज नेटरवर्ग डेटाबेज रच्ण वरियंट तर फॉर्टर के डेटाबेज ow लो सब आपको fakasında कि क्या ने ठीक हो ऐसfach इसके जालिए और फिस तरी से कि वह और यूज होता है ठीक है मतलब यह database हो गया जैसे जैसे हम आगे पढ़ाएंगे तो वो कैसे यूज होता है इसके अंदे attributes टूपर किस तरीके से वो करता है ठीक है तो यहां पर हमारा लेक्टर और इसको सही से पढ़ना तो जैसे हमारा आज का लेक्टर खत्रम होता है तो उसके बाद आपको यहां पर आपकी जो questions है वो यहां पर दी हुई है जिसकी मदद से आपको attendance लगाने नहीं तो यहां पर तीन तरीके तीन अलग-अलग questions है how many types of database different between SQL, NoSQL and what is a table तो इन questions को आपको attendance के form में submit करवाना है तभी आपकी attendance गिनी जाएगी ठीक है तो आज के लिक्टर के लिए यह नहीं था thank you